नमस्कार फ्रेंड्स मैं सागर पावार आपका इस येटूब चैनल में सौगत करता हूँ तो आज का टॉपिक है हमारा आत्म विश्वास को बढ़ाने का एक अनोका तरीका तो वीडियो की तरफ चलने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और पॉजिटिव विचार या पॉजिटिव गटना जब यात आती है तो हमारा confidence बढ़ जाता है ये निगेटिव और पॉजिटिव विचार को कैसे कंट्रोल करें हमारा दिमाग है ना एक bank account की तरह है इस दिमाग में सारे पॉजिटिव और निगेटिव विचार जमा होते है और हर रोज ये विचार बढ़ते जाते है जब भी आप सोचने बढ़ते हो तो आपके दिमाग की account से समझ्य बाहर आती है और ये दिमाग का account आपको कभी भी दोका नहीं दता आपके साथ हमेशा प्रामानिक रहता है जब भी आप उसको बोलते हैं कि ऐसे कोई मुझे विचार दे इस काम को मैं करने में कमज़र हूँ या मैं इस काम को नहीं कर सकता तो आपको कहता है येस बस और आपको ऐसे सारे विचार देता है कि जिस काम से जिस विचार से आप उस काम को कर नहीं सकते वो बोलता है याद करो पहले भी ऐसे दो बार हुआ था जो काम करने के लिए आप चले थे पर वो काम में आप असपल हो गए याद करो आपका एक दोस्ता वो आपको हर बार बोलता है कि तूँ ये कर नहीं सकता याद करो कि आपके ओपिस के स्टाफ लोगों में आपने बोलते हुआ सुना था कि ये कर नहीं सकता इसके बस की बात नहीं है इस तरह आपका दिमाग आपको निगेटिव यादे दिलाए पर जब आप ऐसे पुछते हो कि मुझे कोई ऐसे विचार दे कि मैं इस काम को कर सकता हूँ तो दिमाग कहता है येस बस और आपको ऐसी यादे दिलाता है जो दिमाग में पहले ही जमा करी थी याद करो आपने पहले भी ऐसे परस्टे में शांदार काम किया था याद करो जो आपका एकदम करीबी दोस्त है उसको आप पर कितना भरोसा है याद करो तुमारे घर वाले उस दिन कह रहे थे कि ये आदमी कुछ भी कर सकता है याद करो आपके दोस्तों को आप कितना अच्छा बोलते हुए सुनते हो कि आपके बारे में वो बहुत अच्छा बात करते है इसका मतलब जब आप अपने दिमाग को जिस तरीके से सवाल पूचोगे उसी तरह से जवाब मिलता है अगर आपको आपका confidence बढ़ाना है तो दिमाग में सिर्फ positive यादे बाहर निकलनी चाहिए जब भी आप ऐसे कुछ सवाल पूचते हो जिसका आप positive ही जवाब आए ऐसे सवाल पूचते हो तो आपका दिमाग आपको positive ही यादे बाहर निकल के देगा जब भी आपके दिमाग से निगेटिव विचार आने लगे तब आप दिमाग को पॉजिटिव विचार करने के बारे में पूज़ो तो पॉजिटिव विचार आएगे इसके लिए दो प्रयोक करोगे तो ये आपका confidence बढ़ा सकते है पहली चीज़ है अपनी दिमाग से सिर्फ पॉजिटिव विचार ही बरे इस बात को अच्चे से समझ लेना हर आदमी की जिंदगी में दुकत मुश्कील घटना होती ही है परुन्तु इन घटना में सपल और असपल लोगों को अलग-अलग प्रतिक्रिया देते हैं असपल लोग बुरी घटना को दिमाग में रखते हैं और बार-बार उसे दहराते हैं बार-बार उसे याद करते हैं रात को सोने से पहले भी वो उसी बुरी घटना को याद करते सोते हैं उसी तरह सपल लोग बुरी घटना को गूल जाते हैं और उसी घटना को बार-बार याद करते हैं जो positive होती है सोने से पहले भी अच्ची ही बाते वो याद करते रहते हैं तो जब भी आप सोते हैं उससे पहले negative विचार आये तो तुम दिमाग से positive विचार निकालो और उसके बारे में सोचते हुए आगे जाओ सुबह उठते ही positive विचार दिमाग में लाओ और दुसरा प्रयोग है अपने दिमाग से सिर्फ positive विचार ही निकालो जब भी negative विचार आये तो positive विचार निकालने के लिए आपको अच्ची बाते याद करने पड़ेगी आपकी पतनी या पती आपके बच्चे आपके दोस्त आपका स्वास्त इनके अच्चे चीजों के बारे में याद करो आपकी छोटी छोटी सपलताओं के बारे में याद करो आपका दिमाग दुकत घटनाओ को भूलना चाहता है अगर आप उसको मदद करोगे तो यह स्परिश्ट है कि किसी भी नकारात्मक विचार को दोहराना इसका मतलब उसे खात पानी देना है अगर हम उसे खात पानी देगे तो वो धिरे धिरे बढ़ जाएगा और आपके आत्मईश्वास को नश्ट करेगा इसलिए आपको दिमाग को निगेटिव विचार बंद करने के लिए आप मदद करनी चाहिए जब भी निगेटिव विचार आए तो उसको पॉजिटिव के बारे में सोचो ऐसे करेगे तो आपका आत्मईश्वास बढ़ जाएगा आपको ए विडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजे शेर भी कर दीजे और अगर अब तक आपने इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लिस सब्सक्राइब भी कर दीजे और बेल आइकन को दबाए ताकि हर एक विडियो सबसे पहले आपके पास पहुँझ आए जए हिन